नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Maha khabar. आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें। बिहार में नीतीश कुमार की सरकार है और इसी सरकार के फैसले के कारण बिहार में बीते कई सालों से पूर्ण शराबबंदी लागू है, लेकिन इसके बावजूद प्रशासन से छुप छुपा कर यहाँ शराब की तस्करी खूब होती है। वहीं दूसरी तरफ बिहार में जहरीली शराब से लोगों के मौत का सिलसिला भी जारी रहता है। ऐसे में प्रशासन की तरफ से शराब माफियाओं के खिलाफ सख्त कार्रवाई जारी है। कई बार प्रशासन की सख्ती की वजह से शराब की बड़ी खेप पकड़ी भी जाती है। इन सब के बीच शराब तस्करों द्वारा पुलिस को धोखा देने के लिए कई नई नई तरकीबें भी अपनाई जाती हैं। कई बार इन तरकीबों से शराब तस्कर प्रशासन की आंखों में धूल झोंकने में कामयाब हो जाते हैं और कई बार पुलिस के हत्थे भी चढ़ जाते हैं। एक ताजा मामला पूर्णिया जिले का है, जहां कस्बा पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर दो कंपनी के एक हजार एक सौ बयासी लीटर बियर एक सुधा मिल्क वाहन टाटा सुमो के कंटेनर से जब्त किया है। वहीं सुमो वाहन चालक मौका पाकर पुलिस को चकमा देते हुए फरार हो गया है। पुलिस को सूचना मिली थी कि बियर की खेप टाटा सुमो से जा रही है, जिसके बाद सूचना के आधार पर लीची बगान तथा रिलायंस पेट्रोल पंप के बीच सुमो टाटा सुधा मिल्क संख्या B R zero six G A अठहत्तर चौसठ लगी हुई थी। पुलिस के द्वारा वाहन की जांच की गई तो पता चला कि वाहन के कंटेनर में शराब है। जब कंटेनर को खुलवाया गया तो देखा कि कंटेनर में भारी मात्रा में बियर लदी हुई है। वाहन को जब्त कर लिया गया है और थाने में बंद कर दिया गया है। पुलिस ने दो कंपनी वुडवेयर्स मंगनुम तथा हाईवॉर्डर्स के ग्यारह सौ बयासी लीटर बियर जब्त की है। शराब माफियाओं द्वारा तस्करी के लिए अपनाए गए इस तकनीक को देखकर पुलिस वालों का भी सिर चकरा रहा है।